दोस्तों, कौन थे रोमहर्षण ऋषि और क्या संबंध था उनका भगवान श्री कृष्ण से? पांडव और कौरवों के बीच महाभारत युद्ध की घोषणा होते ही बलराम जी तीर्थ यात्रा पर चले गए थे। इसी तीर्थ यात्रा के दौरान बलराम जी निमिष आहरण वन पहुंचे, जहां हजारों ऋषि मिलकर कलयुग के लक्षणों के आगमन को रोकने हेतु यज्ञ कर रहे थे। इन ऋषियों के मुखिया थे रोमहर्षण, जो वेद व्यास जी के शिष्य थे। जैसे ही बलराम जी इस यज्ञ में पहुंचे तो सभी ऋषियों ने उठकर उन्हें सम्मान दिया, पर रोमहर्षण ऋषियों के मुखिया होने के घमंड में अपने स्थान से उठे भी नहीं। बलराम जी को रोमहर्षण के वेद ज्ञानी होने के बावजूद भी इस तरह का घमंड करते हुए देखकर बेहद क्रोध आया। इतने अहंकारी रोमहर्षण ऐसे यज्ञ के प्रतिनिधि बनने के लायक नहीं थे। फिर बलराम जी ने रोमहर्षण के पास जाकर उन्हें एक घास के तिनके से छुआ तो छूते ही उनकी मृत्यु हो गई। इस घटना के बाद बलराम जी ने रोमहर्षण के पुत्र उग्र सुरवा सुता गोस्वामी को उस यज्ञ का मुखिया बनाया और ब्रह्म हत्या दोष निवारण हेतु तीर्थ यात्रा में बलबला असुर का वध किया। जय श्री कृष्णा।